तो पारवती जी इसकंद पुराण में प्रिश्न कर रही है भोले नाग जी से कि प्रभू मुझे ये वताओ कि आपके द्वारा जो निर्मित हुआ उसमें शूलता नहीं है पर मेरे द्वारा जो निर्मित हुआ उसमें शूल क्यों आया है उसमें काटा क्यों आया है कि शिवजी जिस रुद्राक्च को उत्पन कर रहे हैं उसमें शूलता नहीं है पर पारवती जी जो संग में मिली हैं उसमें भी शूलता है और पारवती के द्वारा जो प्रगट हुआ बिलपत्र उसमें भी शूलता है तो भगवान महादेव बोलते हैं पारवती मैं तुझे कुछ कहूं और कहने पर तुझे तेरे हिरदाएं में कोई बात चुब है शूल लगे तो मुझे ठीक नहीं लगेगा नहीं नहीं आप कहिए प्रवु तो बोलो कि कारण क्या है भगवान करते हैं पारवती बसंतर इतना है नारी का जो सुभाव होता है इस तरीका जो सुभाव होता है उसके हिरदाएं में छोटी छोटी बात के शूल बहुत होते हैं जेठानी ने ये कर दिया, देवरानी ने ये कर दिया, तुमारी मम्मी ये बोल दी, तुमारे पापा ने ये कर दिया, तुमारे बहनों ने ये कर दिया, तुमारे भाई ने ये कर दिया, तुमारे रिष्टदार ने ये बोल दिया, ये ये नारी के भीतर ये शूलता रहती है तो पारवती जी बोली कि जितना तप आपने करा उतना तप मिने करा और जितनी साधना आपने करी उतनी साधना मिने करी और जितना अराधना दिल से आपने करी उतनी अराधना दिल से मिने करी फिर इसमें शूलता कहां से आगए भगवान शिव बोले बस पारवती बात इतनी सी है कि जब मैं अराधना करने बेटता हूँ तो मेरी दृष्टी में क्या करा है कौन ने क्या बोला है कौन क्या कर रहा है उससे मुझे मतलब नहीं होता उससे मुझे कोई मतलब नहीं होता पर पारवती जब तु अराधना करने भी बेटती है ना, तो तेरी चित्य ब्रत्ती में कहीं ना कहीं, किसी ना किसी रूप में कोई शूल आही जाता है। मैंने बोला था बहु से कि वहां रख ले थी, बताओ इतनी सारे यहां पर लाकर रख दी है, अब इसकी सेवा करना पड़ रही है, अब ये करना पड़ रहा है। बोजन करने वेठे तो शूलता है, कोई कारे के लिए जा रहे हो तो शूलता है, अर्थात कहीं ना कहीं नारी के जीवन में शूलता बनी हुई है। और पारवती जब तुम भजन करो, तब करो, साधन करो, भक्ती करो उसमें शूलता नहीं होना चाहिए। पारवती जी ने कहा, भोले ना का, तो क्या आप मुझे स्विकार नहीं करेंगे बिलपत्री के रूप में। क्या मुझे स्विकार नहीं करेंगे शमी पत्र के रूप में। पद्म पुराण, इसकंद पुराण, लिंग पुराण, नरवदा पुराण और शिव महा पुराण, यह सती खंड बंडन कर रहा है। अमा सहीता मर्ण हरे है आप मेरा ये बेलपत्र का सुरूप आप धारण नहीं करेंगे। इसमें शूलता इसलिए भगवान करते हैं। धारण तो करूंगा पर शूल धारण नहीं करूँंगा। कि अ में शूल धारण नी करना मतलब बेल पत्त री में हैं उस दाली के अंदर जो काटे शूल रहते हैं भगवान सीव धारण नहीं करते आप उस बेल पत्त को आप बड़े प्रेम से अनंद से पत्ते को निकाल लीजिए तोड़ लीजिये उतार लीजिए और फिर भगवान क पर भोले ना, ये बेल पत्री का जो वरक्ष है मेरे नए अश्रूस उत्पन हुआ है, मेरे द्वारा उत्पन हुआ है, फिर तो इन काटों की कोई महत्वता ही नहीं है, इन शूल की कोई महत्वता नहीं है, पार्वती, केवल तीन दिन ऐसे रहेंगे, तीन वार ऐसे रहेंगे, तीन तिथियां ऐसी रहेंगी, तीन समय ऐसा रहेगा, जिस समय पर तेरे द्वारा निर्मित शूल को भी शिवधारण करेगा और जगत का तल्यान करेगा, तीन दिन, तीन तिथियां, तीन वार, तीन अच्छत्र, तीन घड़ी, तीन पल, जिसमें बाबा शूल भी धारण करते हैं, और शूल अकेले धारण नहीं करते हैं, जो धतूरा होता है ना दर्शन करें धतूरे के काटे काटे सा होता है धतूरा तो धतूरे के साथ में बाबा शूल धारण करते हैं बेल पत्री के शूल को ये बहुत बहुत आनंद में कता है मारज जिसके जीवन में हमेशा काटे ही मिलें बेटी बड़ी हुई तो घर में ucher जो आई Cuz प्रमाने दुख देखा सुस्तृराल में भी दुख देखने के बाद में भी पती को बहुत कुछ काम खुलवाया वहुत धंडे खुलवाया नोक्री लगवाई पर वह पृत typically बार एंच्छ चरा गया अर्पडрим तक्ली सब्ण发just हुगरा अ कि पिर थोड़े दिन क नहां देव काते हैं ये तीन घड़ी तीन अपल तीन नक्षतर तीन समय तीन दिन में जो शूल मुझे समर्बित करता है उसके जीवन से में शूल अठा देता हूं वो तीन दिन लिखें सकंद पुरान महराज बेसाक महिने में जो प्रदोश आती है बेसाक के महिने में बहुत ध्यान से सुनना भाई जो अपनी जिन्दगी से बहुत तंग आ गए हो परिशान हो गए हो कष्ट में जीवन जी रहे हो बहुत दुखी हो गए हो उनके लिए ये सकंद पुरान का चरित्र फिर मिले अप्रेम से सुनने पहला बेसाक महिने की प्रदोश चाहे वो सनीचरी प्रदोश हो चाहे रविवार की हो सोंबार की हो मंगल की हो बुदभार की हो गुरुवार की हो शुक्रवार की हो शनीवार की हो कोई विवार की हो पर बेसाक महिने की प्रदोश प्रदोश काल में शा दूब रहा हो बस दूबा ही हो और उस समय पर सुरी के डुबन के तुरनत बाद बाबा को धतूरे के साथ में बेलपत्री ना चड़ाते हुए बेलपत्री के ब्रक्ष के साथ काटे बाबा के शिवलिंग पर समर्खित करे जाते हैं महाराज अपनी जिन्दगी में अर्चनों लोगांको हटाने के लिए फिर आप जिस वीफार में उत्रें में यस वेसाइं में उत्रें आप से लिखा इसकर has dry मिलें गिए आप हार नहीं सकते नीचे नहीं चरदेंगे एक वेराप मास की प्रदोर्श कि दूसरा अ शिवरात्री के दिन मध्यान का समय माराज जो बड़ी शिवरात्री होती है माग की बड़ी शिवरात्री के अंतरगत मध्यान का समय में दोपाहर के फीक बारा बजे चाहे फिर वो कोई भी दिन हो माराज शिवरात्री जिस दिन पढ़ रही हो उस दिन भी धतूरे के साथ बाबा को साथ कांटे बेल पत्री के व्रप्षके समर्पित होते हैं मारा इसमें आप ये वाले जो कांटे हैं जो शिवरात्री के दोपार 12 वज़े वाले हैं अगर कोई मदिरा पीने वाला हो वेसन में डूबने वाला हो कोई जुआ खेलने वाला हो कोई गलत वैश्या व्रत्ती करने वाला या अपने मार्गस से बिचलीत कोई व्यक्ती है उसके लिए भी ये काटे बहुत काम आते हैं दूसरा पारवती तेरे द्वारा तेरे नैन अश्रू से जो प्रगटा हुआ बेल का ब्रच्च है कि दूतीये शूल में वहां धारन करते हैं तरतीये शूल थीसरा शूला जो वर्णन करा गया दोत महराज भागवान स्रावन के महिने में स्रावन के महिने में में जो भी दूसरा सुंबर पड़े जो स्रावन के महेने का दूसरा सुनाएं आप सबको पहले भी स्रावन के महीने में जो कता तनी विध्यान हो उसा भ्याठ्चैन और जाट शाष्तर अब घड़ी और पल का इसमन करेंगे तो रातरी के बजेंगे दससे बारा के बीच में धघतूरे के साथ बाबा को शूल समर्पित होता है महारथ ये भी हमारी बांधाओं को, हमारी तकलीफों को वेपार विसाय के लिए, नोकरी सर्विस के लिए, बहुत सारे एक्जाम में आप बेट लिए, गवर्मेंट एक्जाम के लिए बेट लिए, नहीं हो रहा, ये तीन बार मेरे शंतर को बेल पत्री के ब्रक्च के शूल समर्पि